दोस्तों, स्वागत है आपका Medstudclass में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा एक सिरप के बारे में जिसका नाम है Windose syrup. तो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूं मेरे इस चैनल Medstudclass को Subscribe कीजिए, वीडियोस को शेयर और लाइक कीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो कि Windose syrup इसको बनाया गया है बायोमाइक्रॉन कंपनी ने। बायोमाइक्रॉन कंपनी एक अच्छी और स्टैंडर्ड कंपनी है, रिसर्च प्रोडक्ट्स बनाती है और खुद के उनके प्लांट्स भी है। दोस्तों, मैं इसलिए बताता हूं कि आपको ध्यान रहे कि कितनी स्टैंडर्ड ड्रग है, कितनी स्टैंडर्ड कंपनी है, तो ड्रग भी स्टैंडर्ड होती है। तो दोस्तों, Windose syrup जो होता है ये बायोमाइक्रॉन जिसने बनाया है Windose syrup, इसका जो कंटेंट है दोस्तों andrographolide एक ड्रग है। दोस्तों, ये कैसे काम करता है मैं बताऊंगा आपको। ये मिल जाएगा तकरीबन नाइन्टी फाइव रुपीज़ में आपको सिक्सटी एम एल के पैक, यानी बहुत अच्छी और दाम में, सही दाम में मिल जाएगी। दोस्तों, इंपॉर्टेंट आपको ये बात याद रखनी है कि Windose syrup जो है दोस्तों, ये वायरस रेप्लिकेशन, वायरस infection जो होता है, जैसे कि मानो कि डेंगू है जो कि सितंबर के महीने से स्टार्ट होकर दिसंबर में स्टार्ट हो जाता है, और chikungunya है और जहाँ पर जोड़ अफेक्ट होते हैं, और ये भी है जैसे कि आपको swine flu होता है, वहाँ पर भी आपको अफेक्ट होता है दोस्तों। ओके, तो वहाँ पर ये काफ़ी मदद करता है और बहुत अच्छा रिजल्ट्स देता है। क्योंकि अगर ट्रीटमेंट सही ना हो पाया, यानी डेंगू ऐसी चीज़ है दोस्तों कि अगर डे जिसे कहा जाता है सीवियर डेंगू अगर हो जाता है तो बचना बहुत मुश्किल हो जाता है, आप जानते हो। आ, आपको पानी का जहाँ पर रुकता है, जहाँ पर डेंगू वायरस कल्टीवेट होता है, ज़्यादा पैदा होते हैं, वो भी आपको प्रिकॉशन लेनी है, प्लस ये दवाई भी लेनी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कृपया करके डॉक्टर की सलाह लेकर विजिट करें, कभी डिले ना करें। दोस्तों, Windose syrup जो andrographolide होता है, ये एक ड्रग है जहाँ पर वायरस रेप्लिकेशन, वायरस का बढ़ोतरी बंद कर देता है, वायरस को सेल में घुसने से बंद कर देता है, वायरस का खाना पीना बंद कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है, वायरस की ग्रोथ कम हो जाती है। और इसके साथ साथ भी ये प्लेटलेट काउंट भी ज़्यादा कर देता है दोस्तों। प्लेटलेट काउंट ज़्यादा करने से क्या होता है कि इम्यूनिटी आती है, क्योंकि डेंगू में क्या होता है, प्लेटलेट काउंट भी कम हो जाता है। ये दोस्तों मैंने कहा कि नाइन्टी फाइव रुपीज़ में आपको मिल जाएगी इजीली, अपने डॉक्टर से पूछें, बच्चों में दें। ओके, मिनिमम एज यहाँ पर लिखा हुआ है, उन्होंने लिखा हुआ है कि मिनिमम टू इयर्स होनी चाहिए। ओके, याद रखिए, उससे पहले होने से आप डॉक्टर की सलाह लेकर ही दिखाएं। और खुद इस और डेंगू पॉजिटिव जब भी आता है तो डॉक्टर की सलाह फॉलोअप करते रहें, सिर्फ यही दवा पर ना डिपेंड हो जाए, क्योंकि कभी-कभी डेंगू सीवियर डेंगू हो जाता है। ओके दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है each five M L fifty milligram और two to six years five M L two to three times, यानी एक चम्मच दो से तीन टाइम, या छः से बारह से दस एम एल तीन टाइम। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ओके, आ, दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट जो है पेट दर्द होता है कभी उल्टी होती है या तो प्लेटलेट कम होते हैं या कम नहीं ज़्यादा नहीं होते हैं या तो आपका dengue chikungunya प्रॉब्लम भी सॉल्व नहीं हो सकता है। तो ये साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। प्लीज़ अगर आपने कोई एक्सपीरियंस किया हो साइड इफ़ेक्ट प्लीज़ हमें बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका साइड इफ़ेक्ट्स क्या रहे प्लीज़ हमें इन्फॉर्म कीजिए ओके? तो चलिए दोस्तों thank you so much subscribe कीजिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.